Hello and welcome all defence aspirants, आप सभी का स्वागत है डिफेंस ऑफिसर्स एकेडमी के एक और नए इंफॉर्मेटिव वीडियो में। और आज के वीडियो में हम अपने तीन तरीके के जो स्कूल्स हैं, जैसे कि RIMC, RMS और सैनिक स्कूल, इन तीनों स्कूल्स का एक कंपैरिजन करके आपको देंगे और आपको बताएंगे कि कौन सा स्कूल बेहतर है आपके बच्चे के लिए सबसे ज़्यादा। और in comparison in comparison to these three schools, let us discuss something first. सबसे पहले ज़रूरी है देखिए कुछ कॉमन बातें जान जाना। यूं तो ये तीन अलग अलग स्कूल हैं, जैसे कि आपने देखा है कि राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज, rashtriya military school और सैनिक स्कूल, ये तीन तरीके के स्कूल हैं। लेकिन एक चीज़ इन तीनों ही स्कूल में कॉमन है जो कि हम सभी शायद जानते हैं, वो है ये स्कूल आपको प्रिपेयर करते हैं डिफेंस फोर्सेस के लिए। एक प्रकार से भारत में सेनाओं में अधिकारियों की भर्ती के लिए जो भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स होते हैं, उन एग्ज़ाम्स के थ्रू कैंडिडेट्स को एंट्री दिलाने के लिए इन स्कूल्स में एक बेहतर करिकुलम और एक अच्छी खासी पढ़ाई कराई जाती है। तो ऐसा कहा जा सकता है कि ये तीनों ही तरह के स्कूल एक इनिशियल ट्रेनिंग ग्राउंड है for the kids to start early for the preparation of defence examinations, and the success rate is also high from these schools in the defense forces. तो अगर आपके बच्चे को डिफेंस एग्ज़ाम देने हैं या फिर उन्हें किसी भी तरीके से भारत की सेनाओं में अपना भविष्य बनाना है, तो ये सही मौका है कि उनको इस तरीके के किसी स्कूल से पढ़ाई करने का मौका मिले, और ये तीनों ही स्कूल इस पर्पस को सर्व करते हैं। इसके अलावा कुछ कॉमन ग्राउंड्स भी हैं जिनके आधार पर आप इन स्कूल्स को जज कर सकते हैं। दरअसल हम इन तीनों ही तरह के स्कूल्स को कुछ अलग अलग पैरामीटर्स पे भी देखेंगे, जिसके बाद आपको ये समझ में आएगा कि कौन सा स्कूल आपके बच्चे के लिए बेटर रहने वाला है। लेकिन साथ ही साथ there are some commonalities या फिर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो इन तीनों ही स्कूल में कॉमन है और आपको ज़रूर मिलती हैं, जिसमें पहली चीज़ आती है इंफ्रास्ट्रक्चर। इंफ्रास्ट्रक्चर दरअसल सबसे बुनियादी चीज़ है जो किसी भी स्कूल एजुकेशन या किसी भी इंस्टीट्यूशन के लिए ज़रूरी होती है। अगर आपका बच्चा एक ऐसे स्कूल में पढ़ता है जहां पर प्रॉपर क्लासरूम फैसिलिटीज़ अवेलेबल है, अच्छे एजुकेशन टूल्स अवेलेबल हैं, साथ ही साथ उसे को करिकुलर एक्टिविटीज़ करने के लिए भी एम्पल स्पेस एंड एमिनिटीज़ मिलती हैं, तो फिर उसका चारित्रिक और सर्वांगीण विकास होना यहाँ तय है। और इस लिहाज से इन तीनों ही स्कूल्स में आपको एक प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर देखने को मिलता है। दूसरी चीज़ जो है वो है ट्रेनिंग से रिलेटेड। एक तरीके की ख़ास तरह की लाइफस्टाइल जीने के लिए बच्चा यहाँ ट्रेन होता है। गौर कीजिएगा कि ये तीनों ही स्कूल हर लिहाज से आपको एक ऐसे विद्यार्थी के रूप में ट्रेन करने की कोशिश करते हैं जो आने वाले समय में एक अनुशासित जीवन जीने और सेनाओं में सर्व करने के लिए भी एलिजिबल रह सके।
इन सब बातों के अलावा जो ट्रेनिंग है वो आपको एक पर्सनल पर्सनल डेवलपमेंट भी देती है, एक पर्सनैलिटी को भी डेवलप करने का काम करती है। और ये शुरुआती दौर है जो कि इन तीनों ही स्कूल में देखने को मिलता है बच्चे को अपने आने वाले भविष्य की तैयारी के लिए। इनके अलावा इन तीनों ही स्कूल में आपको on a different level but in comparison to all other private school जहां पर आप अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, एक हाई क्वालिटी एजुकेशन देखने को मिलती है। देश के सर्वश्रेष्ठ व्यक्तियों से मिलकर के बने हुए इनके बोर्ड्स और अच्छे टीचिंग फैकल्टी और साथ ही साथ वेल डिज़ाइंड करिकुलम के आधार पर आपको यहाँ पर हाई क्वालिटी एजुकेशन कंटेंट देखने को मिलता है, जो किसी भी बच्चे के शैक्षणिक विकास के लिए बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा आपको इन तीनों ही प्रकार के स्कूल्स में एडमिशन लेने पर एक गुड अमाउंट ऑफ एक्सपोजर देखने को मिलता है। एक्सपोजर से हम समझते हैं कि बच्चा जब छोटा होता है तो वो दुनिया को अपनी दृष्टि से देखता है और जैसे जैसे जितनी जितनी ज़्यादा ज़्यादा चीज़ें वो देखता है, जितनी ज़्यादा ज़्यादा बातों को वो समझता है, उतनी ही उसकी समझ और विकसित होती जाती है। तो इस आधार पर इन स्कूल्स में जब आप एडमिशन लेते हैं तो आपको वेरियस काइंड्स ऑफ एक्सपोजर देखने को मिलते हैं, यानी कि आप जीवन के अलग अलग पहलुओं के बारे में अवगत होते हैं और उसके साथ ही साथ आपकी समझ जो कि बचपन से ही बननी शुरू हो जाती है उसका और ज़्यादा विकास होता है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ एक्सपोजर की तो वो डिफेंस फोर्सेस के प्रति सबसे ज़्यादा आपको मिलता है। एक तरीके से आप ये समझ पाते हैं कि एक सैनिक या फिर एक ऑफिसर जो कि किसी न किसी प्रकार से सेना में सर्व करता है, उसका जीवन कैसा होता है, उसकी दिनचर्या कैसी होती है। This exposure is very crucial for these small kids जो कि यहाँ पर पढ़ने के लिए आते हैं। इन सब बातों के अलावा माता पिता को जिस बात की सबसे ज़्यादा चिंता रहती है वो है करियर अपॉर्चुनिटीज़। एक अच्छे स्कूल से पढ़ाई करने पर और एक बेटर इन्वायरमेंट में एक अच्छे एक्सपोजर के साथ जब बच्चा अपनी शिक्षा ग्रहण करता है और अपनी स्कूली शिक्षा को कंप्लीट करने के दौर पे जाता है तो उसको अपने आगे भविष्य के लिए जो ज़रूरी करियर अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनका भी लगभग पूर्ण ज्ञान होता है। ख़ास तौर पर अगर बच्चा यहाँ से किसी डिफेंस फोर्सेस में नहीं जाता है तो उसके अलावा भी जो बारहवीं के बाद या फिर स्कूल एजुकेशन के बाद करियर अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं उनमें भी इस बच्चे की जानकारी एक सामान्य स्कूल से पढ़ने वाले बच्चे की अपेक्षा ज़्यादा होती है। तो इस आधार पर भी एक बेहतर करियर अपॉर्चुनिटीज़ को तलाशने के लिए बच्चा इन स्कूल्स में पढ़कर ज़्यादा योग्य बनता है। इन सब चीज़ों के अलावा इन तीनों ही स्कूल्स में जब बच्चे पढ़ते हैं तो वो अपना एक एलुमनाई नेटवर्क भी सेट सेट करते हैं। मतलब जो बच्चे इन स्कूल से पढ़ कर के निकले होते हैं वो ताउम्र एक ऐसे ग्रुप का हिस्सा बन जाते हैं जो आने वाले समय में देश के अलग अलग हिस्सों में, अलग अलग फील्ड्स में बड़े बड़े कीर्तिमान सेट करने वाले हैं। और इस आधार पर भी आपका जो फ्रेंड सर्किल है या फिर जो आपका नेटवर्क है वो भी आगे जा कर के बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। एंड ओवरऑल अगर मैं बात करूँ सातवीं क्वालिटी की तो इस इन स्कूल्स में पढ़ के आपको अपनी क्वालिटी ऑफ लाइफ।
and character development का भरपूर मौका मिलता है। And the eighth point, if I'm talk if I talk about, this is the discipline life that you are getting. आप अनुशासित रूप से रहना और साथ ही साथ अपने चरित्र का विकास करना बेहतर तरीके से सीख पाते हैं इन स्कूल्स में पढ़ के, और इन आधारों पर ये तीनों ही कैटेगरी के स्कूल आपके बच्चे के लिए एक बेहतर विकल्प है स्कूली शिक्षा को ग्रहण करने का। और अगर उनका लक्ष्य या फिर उनका कहीं ना कहीं मोटिव इस तरह का है या उनका रुझान इस तरह का है कि वो किसी न किसी डिफेंस फोर्सेस को ज्वाइन करना चाहते हैं और उसके आधार पर देश की सेवा करना चाहते हैं, तो फिर ये तीनों ही तरीके के स्कूल आपको एम्पल अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करते हैं। These are the common grounds, these are the common factors through which you can understand the basic structure of these three kinds of schools, and you can decide that if you want your children to be uh, getting all these facilities and all these things, then these schools are better for you. अब सवाल आता है कि इनमें से कौन से स्कूल्स की तरफ रुझान किया जाना चाहिए या फिर प्रायोरिटी वाइज किस स्कूल को हम नंबर एक का दर्जा दें और किन स्कूल्स को हम उसके बाद सेकंड या थर्ड प्रायोरिटीज़ पे रखें। तो उसके आधार पर आपको कुछ पैरामीटर्स हैं जिनमें इन स्कूल्स को जज करना होगा। And now we will discuss about the parameters. तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पैरामीटर्स में number one, how many numbers of schools की। यहाँ पर हम चर्चा करेंगे कि ये तीनों ही कैटेगरी में जितने स्कूल्स हैं इनकी संख्या देश में कितनी है। और सबसे पहले मैं शुरुआत करता हूँ राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज यानी कि RIMC से। तो आपकी जानकारी के लिए हम बता दें कि भारत में इस समय पर सिर्फ और सिर्फ एक राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री स्कूल है। So this is one and only, जो कि देहरादून में लोकेटेड है, यानी कि जहां से हम आपको ये क्लासेस प्रोवाइड कर रहे हैं यहीं RIMC की मौजूदगी है। दूसरी बात इससे रिलेटेड ये है कि ये 1922 में एस्टेब्लिश हुआ था, यानी कि ब्रिटिशर्स के अंदर राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज की नींव रखी गई थी ऑन थर्टीन्थ ऑफ मार्च। तो इस आधार पर नंबर ऑफ कॉलेज या नंबर ऑफ स्कूल्स के लिहाज से RIMC तो केवल और केवल एक ही स्कूल है। ये इसे अपने आप में एक यूनिक स्कूल भी बनाता है और साथ ही साथ इसमें जो क्वालिटी प्रदान की जाती है उसको लेकर के भी हमें सुनिश्चित करता है कि केवल एक स्कूल पूरे देश भर में होने की वजह से यहाँ सभी सुविधाएं सरकार के द्वारा या फिर कहें कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस जिसके अंदर ये आता है उसके द्वारा मुहैया कराई जाएंगी। अगर मैं बात करूं how many number of schools के आधार पर rashtriya military school यानी कि RMS की, तो दोनों में ही दरअसल थोड़ा सा नाम का फ़र्क और साथ ही साथ काफ़ी और बातों का भी फ़र्क है। जहां एक तरफ राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज देहरादून में स्थित केवल एकमात्र संस्थान है पूरे भारत में, वहीं राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल्स की संख्या पूरे भारत में है पाँच। तो इस समय भारत में पांच राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल मौजूद हैं, जिनमें से एक पहला स्कूल आपको मिलेगा चैल मिलिट्री स्कूल के नाम से, जो कि है सोलन नाम की जगह में। सो चैल एमएस इसको हम कहते हैं और ये है सोलन हिमाचल प्रदेश में। दूसरे नंबर पे आपको देखने को मिलता है अजमेर में, जो कि राजस्थान राज्य में पड़ता है, अजमेर मिलिट्री स्कूल या अजमेर rashtriya military school. तीसरे नंबर पर आता है धौलपुर rashtriya military school, यानी कि धौलपुर RMS, और ये फिर से राजस्थान में है। इसका मतलब राजस्थान में दो राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री स्कूल हैं और उसके बाद फिर अगले दो जो राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री स्कूल हैं वो है बेलगाम और बेंगलुरु में, और ये दोनों ही बेलगाम और बेंगलुरु वाले राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल हैं कर्नाटक राज्य में। तो इस तरह से जो पांच राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल्स हैं वो हिमाचल प्रदेश, राजस्थान और कर्नाटक में मौजूद हैं। इनमें से जो हिमाचल प्रदेश का राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री स्कूल है वो 1925 में एस्टेब्लिश किया गया था। और उसके बाद अगर मैं अजमेर के राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री स्कूल की बात करूं तो इसका स्थापना वर्ष है 1930। इसके बाद कर्नाटक स्थित बेलगाम का जो राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री स्कूल है इसका स्थापना वर्ष है 1945 और बेंगलुरु बेस्ड राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री स्कूल का स्थापना वर्ष है 1946। इसके बाद जो अजमेर और के अलावा राजस्थान में दूसरा धौलपुर स्थित राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री स्कूल है ये 1962 में एस्टेब्लिश किया गया था। तो इसमें सबसे नया धौलपुर में जो राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल है वो है, और इनमें सबसे पुराना आपको दिखेगा हिमाचल का चैल में 1925 में एस्टेब्लिश्ड राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल। तो नंबर ऑफ स्कूल्स के लिहाज से RIMC एक, RMS पाँच, और अब बात करूं अगर मैं सैनिक स्कूल्स की तो इनकी संख्या फिर और बढ़ जाती है। तो भारत में all India Sainik school society के तहत रजिस्टर्ड कहें या फिर स्थापित किए गए कुल मिलाकर के 33 या 33 सैनिक स्कूल्स हैं।
इन 33 या 33 सैनिक स्कूल्स के अलावा कुछ नए सैनिक स्कूल भी खोले गए हैं सरकार के द्वारा, मगर इस समय पर हम जिन सैनिक स्कूल की बात कर रहे हैं उनमें इन 33 सैनिक स्कूल्स का सर्वोच्च दर्जा है और जो न्यू सैनिक स्कूल्स हैं उनको लेकर के अभी अनिश्चितता की स्थिति है कि वहाँ पढ़ाई और पाठ्यक्रम का स्तर क्या उसी प्रकार का होगा जैसा कि सैनिक स्कूल्स में दावा किया जाता है। लेकिन फिलहाल आप समझने के लिहाज से इन दिस पैरामीटर ये कह सकते हैं कि सिर्फ एक RIMC, पाँच RMS और 33 सैनिक स्कूल्स के साथ भारत में इन स्कूल्स में एडमिशन लेने की जो अपॉर्चुनिटीज़ है वो भी बनती है। कुल मिलाकर के जो स्कूल केवल एक है, यानी कि एकमात्र है, तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा टफ कंपटीशन आपको देखने को मिलता है टू गेट इनटू। दूसरा नंबर पर rashtriya military school आता है, जहाँ पर संख्या के आधार पर तो वो पाँच हैं, लेकिन ये अपने आप में पूरे भारत के लिहाज से कम संख्या है और इसलिए यहाँ पर भी एडमिशन के लिए आपको RIMC से कम लेकिन सैनिक स्कूल से ज़्यादा कंपटीशन देखना पड़ता है। जहाँ तक बात की जाती है सैनिक स्कूल्स की, तो इनकी संख्या ज़्यादा है और 33 है। इस लिहाज से यहाँ पर बाकी जो दो स्कूल्स हैं RIMC और RMS, उनके मुकाबले आपको कंपैरेटिवली लेस कंपटीशन देखने को मिलता है। लेकिन if I talk about as an individual school, तो हर एक स्कूल में एडमिशन लेने के लिए आपको एक ख़ास तरीके की प्रतिस्पर्धा, एक ख़ास तरीके के कंपटीशन को पार ज़रूर करना पड़ता है और इस लिहाज से तीनों ही स्कूल्स में एडमिशन लेना थोड़ा बहुत एक बच्चे के लिए मुश्किल पड़ता है और उसके लिए उसे फिर तैयारी की आवश्यकता होती है और इसी तरीके की तैयारी डिफेंस ऑफिसर्स एकेडमी में भी आपको कराई जाती है। तो इस लिहाज से अगर हम जज करें तो RIMC नंबर एक पर आता है, जहां पर सिर्फ एक ही स्कूल है और उसमें एडमिशन लेना हर किसी की चाहत होगी। दूसरे नंबर पर प्रायोरिटी वाइज RMS आते हैं और तीसरे नंबर पर हम रखना चाहेंगे सैनिक स्कूल्स को। If we talk about the parameters of the number of schools available in India. अगले पैरामीटर के आधार पर अगर मैं बात करूं तो जो नेक्स्ट पैरामीटर है वो बनता है सिलेक्शन प्रोसेस के आधार पर। नंबर ऑफ स्कूल्स हमने देख लिए, now we talk about the selection process in these schools. In schools में एडमिशन लेने की प्रक्रिया क्या है, या फिर कह सकते हैं कि किन आधारों पर इन स्कूल्स में आपको एडमिशन दिया जाता है। तो सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ RIMC की, और RIMC में किस प्रकार से होता है किसी भी बच्चे का एडमिशन, उसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें आपको बता देते हैं। तो सबसे पहली बात तो ये है कि RIMC के लिए आपको सबसे पहले एक ऑल इंडिया एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा। This is the first requirement.
ये जो ऑल इंडिया एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है ये देश के अलग अलग हिस्सों में कंडक्ट कराया जाता है और जो भी बच्चे RIMC में एडमिशन लेना चाहते हैं वो इस एग्ज़ाम को देते हैं। साल में दो बार ये एग्ज़ाम अक्सर हम ये देख रहे हैं कि कराया जाता है। सो ट्वाइस अ ईयर ये एग्ज़ाम होता है और उसमें अमूमन आपको जून और दिसंबर के महीने में हमेशा या फिर साल में आपको ये RIMC का ऑल इंडिया एंट्रेंस एग्ज़ाम देखने को मिलता है। अब इस एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है ज़रा उसकी बात कर लेते हैं। इसमें आपसे क्या क्या अपेक्षा की जाती है कि आपको क्या क्या पता होना चाहिए। तो if I talk about the pattern of RIMC exam, तो इसमें आपसे इंग्लिश लैंग्वेज से संबंधित कुछ बातें पूछी जाती हैं। इसमें आपको मैथमेटिक्स की जानकारी होनी चाहिए और इसमें आपको जनरल नॉलेज या फिर जनरल अवेयरनेस के विषय में कुछ सवाल पूछे जाते हैं। तो ये तीन तरीके के जो विषय हैं इनमें आपको आ, सवाल पूछे जाते हैं। और अगर मैं इनमें अलॉटेड मार्क्स की बात करूं तो इंग्लिश में आपको 125 मार्क्स का पेपर देना होता है। मैथ्स के सेगमेंट में आपको देने होते हैं 200 नंबर के सवालों के जवाब। और if I talk about the GK portion then 75 marks का जीके का पेपर होता है। और इस लिहाज से ओवरऑल टोटल ये बन जाता है 400 मार्क्स का पेपर। तो ये एक पेपर जिसमें तीन सब्जेक्ट और तीनों ही आपको यहाँ पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के आधार पर देखने को मिलते हैं। तो एमसीक्यू फॉर्मेट में ये रहता है with no negative marking. Okay, so this is the pattern of RIMC written test. इन सब चीज़ों के अलावा इन 400 मार्क्स के रिटन पेपर के बाद जब आप रिटन एग्ज़ाम को पार कर जाते हैं तो रिटन में जो बच्चे सक्सेसफुल हो जाते हैं उनके लिए आगे एक इंटरव्यू और मेडिकल का प्रोसीजर रहता है। मेडिकल एक बेसिक मेडिकल होता है जिससे संबंधित जानकारी आपको प्रॉस्पेक्टस में भी मिल जाती है इस RIMC के। और फिर इंटरव्यू की अगर मैं बात करूं तो एक बोर्ड बैठता है जो कि बच्चे का सिंपल इंटरव्यू लेता है, या कह सकते हैं कि उसको वाइवा वॉइस कहते हैं, जिसमें उससे सामान्य अध्ययन से संबंधित जानकारी, उसकी पर्सनैलिटी से जुड़े हुए सवाल और जिस जगह से वो आता है उससे रिलेटेड कुछ खास बातों को जानने की अपेक्षा रखी जाती है। और इसमें ओवरऑल बच्चे का कम्युनिकेशन एंड द पर्सनैलिटी उसका टेस्ट किया जाता है। तो ये जो इंटरव्यू होता है इसमें तकरीबन आपको 50 मार्क्स का इंटरव्यू देना होता है और जब ओवरऑल 400 मार्क्स का रिटर्न और 50 मार्क्स का इंटरव्यू आप देते हैं तो आपकी फाइनल मेरिट बनती है। एंड then उस पूरी ऑल इंडिया मेरिट में आपका सिलेक्शन होने पर आपको RIMC में एडमिशन मिल जाता है।
अगर मैं बात करूं इस सिलेक्शन प्रोसेस के तहत साल भर में जितने बच्चों का सिलेक्शन होता है उसकी, तो क्योंकि ये एग्ज़ाम साल में दो बार यानी कि जून और दिसंबर के समय पर किया जाता है और दोनों ही परीक्षाओं में सफल होने वाले विद्यार्थियों के आधार पर आपको एक वर्ष में या फिर एक बार में दो प्रकार से टर्म वाइज एडमिशन देखने को मिलता है RIMC में। इन दोनों ही टर्म में लगभग हर एक टर्म में तकरीबन 25 बच्चों का सिलेक्शन किया जाना निश्चित किया जाता है। और जब हम इन 25 स्टूडेंट्स की बात करते हैं तो इन 25 स्टूडेंट्स को देश के अलग-अलग राज्यों से सेलेक्ट किया जाता है। मतलब आपको ओवरऑल RIMC के सिलेक्शन में जो रिटर्न और इंटरव्यू का प्रोसीजर है उसमें 25 कैंडिडेट्स ईच टर्म में, यानी कि जून और दिसंबर में जब ये एग्ज़ाम होता है तो ईच टर्म में 25 कैंडिडेट्स का एडमिशन देखने को मिलता है। और इसे अगर हम स्टेट वाइज जांचने की कोशिश करें तो ज़्यादातर केसेस में आपको देखने को मिलेगा कि अप्रॉक्सीमेटली वन सीट पर स्टेट रहती है। और कई कई मा, मामलों में, जैसे कि अगर हम नॉर्थ ईस्ट की बात करें तो सेवन स्टेट्स हैं और उनको तकरीबन एक या दो सीट ही अलॉट होती है, वहाँ पर और ज़्यादा रेशियो कम हो जाता है। लेकिन कुल मिलाकर के आप ये समझेंगे कि एक राज्य से लगभग एक ही बच्चे का सिलेक्शन होता है, कहीं कहीं depending upon the population and the geographical area, उस हिसाब से किसी किसी राज्य में कभी दो सीट्स का भी प्रावधान बनता है। मगर एज अ नॉर्म आप ये समझ सकते हैं कि RIMC में रिटर्न और इंटरव्यू के बाद हर एक राज्य से कम से कम एक बच्चे का सिलेक्शन किया जाता है और फिर हर एक टर्म में आपको तकरीबन 25 कैंडिडेट्स देखने को मिलते हैं। अगर मैं इसकी कट ऑफ की बात करूं या मेरिट की बात करूं तो लास्ट ईयर का अध्ययन करने पर हमें ये पता चलता है कि जो कट ऑफ का है मार्क वो लगभग 450 में से 290 टू 253 मार्क्स के आसपास गया हुआ है। यानी कि अगर आप इस रेंज में पिछली बार स्कोर कर रहे होते तो ज़रूर आपका सिलेक्शन RIMC में हो चुका होता, या फिर कह सकते हैं कि state wise different different merit बनती है, जिसमें 290 लगभग बिहार की मेरिट गई थी और उस राज्य में अगर आप 290 नंबर ला रहे थे तो आपका सिलेक्शन ज़रूर हो जाता। इन सब बातों के अलावा RIMC में एडमिशन के लिए एज का क्राइटेरिया भी ध्यान में रखना ज़रूरी है। तो अगली बात कर लेते हैं कि RIMC में एडमिशन के लिए आपको कितनी एज के बच्चे का यहाँ पर एडमिशन होता है। तो एक सिंपल क्राइटेरिया है, इसमें साढ़े ग्यारह साल से तेरह साल के बीच की उम्र रखी जाती है। सो सपोज मान लीजिए आपकी उम्र है एक्स, तो आपकी थर्टीन ईयर्स की एज नहीं होनी चाहिए और 11.5 ईयर्स से कम आपकी एज नहीं होनी चाहिए। मतलब not less than 11.5 years, at least साढ़े ग्यारह साल का बच्चा होना चाहिए, and also not equal to और मोर देन 13 इयर्स की एज होनी चाहिए। तो ये एक एज का क्राइटेरिया है और इसमें एज को कब से मापा जाता है तो मैं आपको बता दूं, क्योंकि दो टर्म में आपको एडमिशन देखने को मिलता है, तो 1 जनवरी और 1 जुलाई ये है उस साल की, तो फर्स्ट ऑफ जनवरी या फिर फर्स्ट ऑफ जुलाई के आधार पर depending upon the term one is getting admission to, कौन से टर्म में आप एडमिशन ले रहे हैं, किस साल में, उसके आधार पर उस साल के जनवरी या जुलाई माह के हिसाब से आपकी एज को कैलकुलेट किया जाएगा। अगर आपने जून का एग्ज़ाम दिया है जिसका रिजल्ट आते आते दिसंबर और फिर एडमिशन होते होते जनवरी का समय लग जाता है, तो फिर उस वाले एग्ज़ाम के लिए आपकी जो एज है वो first of January of the year, जिस साल आप उस टर्म को ज्वाइन करेंगे उस दिन साढ़े ग्यारह से तेरह साल के बीच में होनी चाहिए। अगर आप दिसंबर वाले एग्ज़ाम की बात करते हैं जिसका रिजल्ट आते आते कुछ समय लग जाता है और फिर आपका एडमिशन जून वाले टर्म में होता है, तो फिर उस साल के जुलाई के महीने में आपकी जो उम्र है साढ़े ग्यारह से तेरह साल के बीच में होनी चाहिए। So it is depending upon the term one is getting admission in. ठीक है, ये है एज का क्राइटेरिया। और साथ ही साथ यहाँ पर एज के अलावा आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की भी बात की जाती है। तो क्योंकि जो RIMC है उसमें आपको एडमिशन केवल और केवल क्लास एट्थ में मिलता है, admission to class eighth only. इसका मतलब है कि आपके बच्चे को या तो सेवन्थ क्लास में होना चाहिए या फिर वो सेवन्थ क्लास को पास किया होना चाहिए, plus the age criteria also involve. इन दोनों ही बातों के आधार पर आप एलिजिबिलिटी रखते हैं RIMC एग्ज़ाम देने और फिर उसमें आगे बढ़ने की। तो अगर आपका बच्चा सातवीं कक्षा में है और उसकी उम्र साढ़े ग्यारह से तेरह साल के बीच में है, डिपेंडिंग अपॉन जब वो एडमिशन लेगा जिस साल, उसके लिहाज से आपका बच्चा RIMC का एग्ज़ाम दे सकता है और ये क्लास एट्थ में एडमिशन के लिए एग्ज़ाम देगा। लेकिन जो भी बच्चे अपीयरिंग स्टेज में है सेवन्थ क्लास की, उन्हें अपने एग्ज़ाम से पहले इसे पास कर लेना ज़रूरी होगा। तो ये है RIMC में एडमिशन का एक क्राइटेरिया जिसके आधार पर हम कह सकते हैं कि आपके बच्चे का वहाँ पर एडमिशन होता है और ये पूरी की पूरी प्रोसेस का आपको पालन करना होता है। If I talk about the selection process in RMS, यानी कि राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूलों की मैं बात कर रहा हूँ, जिनकी संख्या पूरे देश भर में है 5 स्कूल्स की।
इसमें कैसे एडमिशन लिया जाता है, उसमें एडमिशन का प्रोसेस क्या है, आइए उसको जान लेते हैं। सबसे पहली बात तो मैं बता दूं कि RMS स्कूल्स में आपको central board of secondary education के थ्रू एफिलिएटेड स्कूल मिलेंगे, तो सीबीएसई से एफिलिएशन इनका रहता है। And the medium of teaching, या फिर कहोगे कि किस तरीके से बच्चों को पढ़ाया जाता है, तो वो इंग्लिश मीडियम तरीका रहता है। Medium of communication and teaching will be English. दूसरी बात यह है कि इसमें एडमिशन के लिए आपको एक कॉमन एंट्रेंस टेस्ट देना होता है, जो कि भारत में अलग अलग जगहों पर इसके सेंटर आयोजित किए जाते हैं और फिर बच्चे वहां जा कर के एग्ज़ाम देते हैं। सो CET या कॉमन इंटरेस्ट टेस्ट के तहत RMS का एडमिशन होता है, या फिर इस एग्ज़ाम को पास करने वाले बच्चों को ही एक टेस्ट देने के बाद जब वो पास कर लेते हैं RMS में एडमिशन मिलता है। RIMC के इतर यहाँ पर आपको एडमिशन मिलता है क्लास सिक्स्थ और क्लास नाइन्थ में, यानी कि दो तरह की कक्षाओं में आपको यहाँ पर एंट्री मिलती है RMS में। अगर मैं बात करूं क्लास सिक्स्थ की, तो क्लास सिक्स्थ के लिए आपकी एज का क्राइटेरिया क्या है? RMS में एडमिशन लेने के लिए आपकी जो एज है वो not less than ten years and not more than twelve years होनी चाहिए। मतलब 10 साल या उससे ज़्यादा लेकिन 12 साल से कम उम्र के बच्चे ही RMS का एग्ज़ाम दे सकते हैं सिक्स्थ क्लास के लिए। और ये जो एज है इसको मार्क किया जाएगा, इसको गिना जाएगा thirty first March of the year of admission से। 31 March of the year of admission, जब आप एडमिशन लेते हैं उस साल के 31 मार्च को आपकी उम्र 12 से 10 साल के बीच में होनी चाहिए। यहाँ पे मैं बता दूं 10 साल की या 10 साल से ज़्यादा की उम्र और 12 साल से कम उम्र, not more than 12 years कहा गया है, तो फिर 12 साल की उम्र भी चलेगी, लेकिन 12 साल से ज़्यादा एक दिन भी नहीं होनी चाहिए। तो ये एज का क्राइटेरिया है। वहीं अगर मैं क्लास नाइन्थ के लिए एज के क्राइटेरिया की बात करूं, जो कि क्लास नाइन्थ में RMS यानी कि राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल्स में एडमिशन के लिए चाहिए, तो यहाँ पर उम्र है 13 साल से कम नहीं होनी चाहिए। और एक सेकेंड, तो the criteria for age is not less than thirteen years and not more than fifteen years, यानी कि लोअर एंड पर है 13 साल और 13 साल से ज़्यादा होनी चाहिए और 15 साल से कम होनी चाहिए। यहाँ पर भी वही क्राइटेरिया लगेगा, साइन थोड़ा सा गड़बड़।
इसको हम लिखेंगे 12 साल से आपकी उम्र कम होनी चाहिए और 10 साल से ज़्यादा होनी चाहिए। तो ये है। और यहाँ पर भी वही thirty first March is the deadline, मतलब वहाँ से आप काउंट करते हैं कि बच्चा 13 से 15 साल के बीच में होना चाहिए। दोनों ही केसेस में क्लास सिक्स में अगर बच्चा एडमिशन लेना चाहता है तो उसे पाँचवीं क्लास पास होनी चाहिए जब वो एडमिशन लेता है। यानी कि पाँचवीं क्लास में पढ़ने वाले बच्चे और पाँचवीं क्लास को पास कर चुके बच्चे RMS सिक्स क्लास के एडमिशन के लिए एलिजिबल है और वो अगर इस एज ब्रैकेट में आते हैं तो वो ज़रूर rashtriya military school के अटैम्प्ट दे सकते हैं और जिस भी एज ब्रैकेट के हिसाब से उनके जितने अटैम्प्ट बन सकते हैं साल के हिसाब से उतने अटैम्प्ट वो दे सकते हैं। उसी तरीके से अगर आपको क्लास नाइन्थ में एडमिशन चाहिए तो आप क्लास एट्थ पास होने चाहिए जिस समय आप एडमिशन ले रहे हैं। यानी कि अगर आप आठवीं कक्षा में पढ़ते हैं और RMS का एग्ज़ाम देते हैं तो RMS में एडमिशन के समय पे मान लीजिए आप क्लियर कर गए हैं और अगर आपको एडमिशन चाहिए तो आपको अल्टीमेटली क्लास एट्थ को तब तक पास कर लेना ज़रूरी है। ये RMS में जो एज क्राइटेरिया है और एक कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होता है देश भर में, plus CBSE affiliation English medium education है, उसके बारे में जानकारी थी। अब अगर इसके रिटन एग्जाम या एग्जाम पैटर्न की मैं बात कर लूँ तो सबसे पहले तो रिटन एग्जाम में आपको ये ध्यान रखना होगा, RMS रिटन टेस्ट जिसकी हम बात करते हैं, इसमें ये OMR यानी कि ऑप्टिकल मार्क रीडर जो शीट होती है, OMR based question paper आपको मिलता है। इसमें आपको OMR में मार्क करने होते हैं, जैसे कि आप फिल करते हैं गोले उस तरीके से। प्लस ये MCQ multiple choice questions के आधार पर दिए जाते हैं। इसके बाद अगर मैं यहाँ पर बात करूँ क्लास सिक्स की, तो क्लास सिक्स के लिए जो आपका रिटन टेस्ट होता है उसमें आपको बाइलिंगुअल फॉर्मेट में चीज़ें बताई जाती हैं। And if I talk about class ninth then there is only English में आपको यहाँ पर पेपर देखने को मिलता है। तो ये बातें भी ध्यान में रखनी होंगी जब भी हम RMS में अपने एडमिशन की बात करते हैं। तो अब एक एक करके इनके एग्जाम पैटर्न की बात कर लेते हैं। तो सिक्स क्लास में आपका जो रिटन टेस्ट होता है उसमें इंग्लिश, जनरल इंटेलिजेंस, मैथ्स और जीके, इन सब सब्जेक्ट्स की जानकारी आपसे मांगी जाती है। और अगर मैं क्लास नाइन्थ की बात कर लूँ तो वहाँ पर आपको इंग्लिश, हिंदी, सोशल साइंस के तौर पर पहला पेपर, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर हिंदी या फिर जो भी लैंग्वेज आप चूज़ करते हैं अपने एरिया के लिहाज से उस लैंग्वेज में आपका टेस्ट होगा। तो इंग्लिश, हिंदी, सोशल साइंस का एक होता है पेपर फॉर क्लास नाइन्थ, और फिर क्लास नाइन्थ के लिए ही दो पेपर में टेस्ट लिया जाता है। तो दूसरा पेपर होता है आपका जनरल साइंस और मैथ्स का। And on the basis of these questions आपके अलग अलग तरीके से मेरिट बनती है, आपके मार्क्स तय किए जाते हैं और फिर जैसा कि अभी भी आपको पता है RMS का रिजल्ट आ चुका है, आपकी मेरिट बनेगी और तब आपको एडमिशन के लिए एलिजिबल रखा जाएगा उन तमाम पाँच स्कूल्स में जहां पर आपको एडमिशन लेना होता है। सिक्स्थ क्लास के लिए मैं बता दूं आपको इंग्लिश 50 मार्क्स की, जनरल इंटेलिजेंस भी 50 मार्क्स की, मैथ्स भी 50 मार्क्स के और जीके भी 50 मार्क्स के देखने को मिलते हैं। तो इस लिहाज से टोटल 200 मार्क्स का ही पेपर होता है। प्लस अगर मैं नाइन्थ क्लास की बात करूं तो इसमें इंग्लिश, हिंदी और सोशल साइंस रेस्पेक्टिवली 50, 20 और 30 मार्क्स के आपको देखने को मिलते हैं, जबकि साइंस और मैथ्स में आपको 50-50 मार्क्स का रिटर्न पेपर देखने को मिलता है। अब इनमें क्वालिफाई करने के लिए अलग अलग क्राइटेरिया हैं, जैसे कि अगर सिक्स क्लास में आपको इंग्लिश में क्वालिफाई करना है तो एटलीस्ट 35% ऑफ 50 इतने मार्क्स लाने होंगे और बाकी जितने जनरल इंटेलिजेंस, मैथ्स और जीके के पोर्शन है उनमें इंडिविजुअली हर एक सब्जेक्ट में आपको कम से कम 40% मार्क्स सिक्योर करने होंगे, तभी आप क्लियर कर सकते हैं इस एग्जाम को। ओके, इस आधार पर आपकी क्वालिफिकेशन होती है नाइन्थ क्लास में इंग्लिश, हिंदी और सोशल साइंस की। तो इसमें क्वालिफिकेशन के लिए आपको एटलीस्ट ईच सब्जेक्ट में 50% मार्क्स लाने हैं। उसी तरीके से जनरल साइंस और मैथ्स में भी in each subject you need to score 50% marks, तब जाकर आप क्वालिफाई होंगे, तब जाके आपको मेरिट लिस्ट के लिए एलिजिबल माना जाएगा। ये तरीका है RMS में एडमिशन का। अब अगर मैं Sainik School की बात करूं तो Sainik School में आपको जो क्राइटेरिया हम पहले भी शेयर कर चुके हैं उसकी बात कर लेते हैं। Sainik School में एडमिशन के लिए भी आपको फिर से रिटन एग्ज़ाम देना होता है और ये एग्ज़ाम भी भारत भर में आयोजित किए जाते हैं और इन एग्ज़ाम्स में आपको कुछ खास सब्जेक्ट के बारे में जानकारी होनी ज़रूरी है। यहाँ पर भी आपको सिक्स क्लास और नाइन्थ क्लास में एडमिशन का क्राइटेरिया रहता है। तो कुल मिलाकर के rashtriya military school हो या फिर Sainik School हो, उन दोनों ही स्कूल्स में आपको सिक्स्थ और नाइन्थ क्लास में एडमिशन देने का, लेने का मौका मिलता है। सिक्स क्लास में आपको मैथ्स, इंटेलिजेंस, इंग्लिश और जीके इन सब्जेक्ट्स की जानकारी होनी चाहिए। तो मैथ्स है, जनरल इंटेलिजेंस है, इंग्लिश है और जीके है। वहीं अगर मैं नाइन्थ क्लास की बात करूं तो नाइन्थ में maths, intelligence, English, general science और सोशल साइंस की बात की जाती है। तो सबसे पहले maths, English, general science and social science, इनके अलावा इंटेलिजेंस से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिसमें कि रीजनिंग आती है।
सिक्स क्लास में मैथ्स के लिए आपको तकरीबन 150 मार्क्स का पेपर देना होता है और बाकी सभी में 50 50 मार्क्स के पेपर या क्वेश्चन आते हैं। नाइन्थ क्लास में अगर मैं बात करूं तो मैथ्स में आपको 200 मार्क्स का पेपर देना होता है और English, general science, social science और इंटेलिजेंस, इन सभी में आपको 50-50 मार्क्स के पेपर देने होते हैं। कुल मिलाकर के 400 मार्क्स का होता है नाइन्थ क्लास का पेपर और 300 मार्क्स का होता है सिक्स क्लास का sainik school का पेपर। अच्छा, इससे पहले जब हम RMS के पैटर्न की बात कर रहे थे तो उसमें आपको रिटन एग्जाम की मैंने डिटेल दे दी थी, लेकिन उसके बाद यहाँ भी आपको इंटरव्यू देखने को मिलता है जो कि 50 मार्क्स का होता है और फिर certain kinds of medical test are also taken for the student to get admission in these schools. ये सभी जो पैटर्न है, ये सभी जो क्राइटेरिया है, ये रिटन एग्जाम्स के हैं और इस आधार पर भी आपको देखना होगा कि क्या आपका बच्चा इस लायक है कि आपको इन स्कूल्स में उन्हें एडमिशन देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए। इन सब चीज़ों के अलावा एक और ख़ास बात है जो कि मैं सिर्फ और सिर्फ राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री स्कूल के बारे में कहना चाहता हूँ कि राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज यानी कि RIMC Dehradun ministry of defence के अंतर्गत रन किया जाने वाला स्कूल है और ये अपने आप में एक इंटर सर्विसेज ऑर्गेनाइजेशन है। इंटर सर्विसेज ऑर्गेनाइजेशन से मतलब है कि भारतीय सेना, भारतीय वायु सेना और नौसेना, इन सभी के बीच सामंजस्य बिठाते हुए या इन सभी के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन जो डेडिकेट किए जाते हैं उन्हें इंटर सर्विसेज ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। जैसे कि नेशनल डिफेंस एकेडमी जो कि खड़कवासला पुणे में है, ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी जो कि चेन्नई में है और इंडियन मिलिट्री एकेडमी जो कि देहरादून में है। ये सभी उसी कैटेगरी के इंस्टीट्यूशंस हैं और साथ ही साथ RIMC को कैटेगरी वन स्टेटस मिला हुआ है in terms of boarding schools, यानी कि भारत में जितने भी बोर्डिंग स्कूल रन किए जाते हैं खासतौर पर गवर्नमेंट के द्वारा, उनमें RIMC टॉप पोजीशन पे है। सिलेक्शन प्रोसेस हो गई, वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर की अवेलेबिलिटी हो गई, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ को लेकर के बात हो गई, या फिर ultimately the selection in defence examinations और different types of competitive examination की बात हो गई, तो इन सभी लिहाज से आपको नंबर वन प्रायोरिटी पर रखना है राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज को। नंबर टू प्रायोरिटी पर आपके राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल्स होते हैं जो कि टोटल फाइव हैं इस पूरे भारत में अभी तक। और फिर तीसरे नंबर पर आते हैं हमारे सैनिक स्कूल्स, जिनकी एक्चुअल संख्या तो ज़्यादा है लेकिन thirty three are covered under the Sainik school society जो कि all India Sainik school society है। इस आधार पर आप अपने इन तीनों स्कूल्स को जज कर सकते हैं, तीनों स्कूल्स को कंपेयर कर सकते हैं। और अगर इनसे जुड़ी हुई कुछ और भी क्वेरीज आपके पास हों तो ज़रूर आप हमसे कमेंट सेक्शन पे संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा मैं बताना चाहता हूं कि Defence Officers Academy आपके लिए ख़ास तौर पर ओलंपियाड बेस्ड क्वेश्चन जो कि RIMC में अब ज़्यादातर पूछे जाने लगे हैं, एक कोर्स उससे उसको लेकर के भी आपके सामने आया है और अभी तक ऐसा कोई भी प्लेटफॉर्म नहीं है जहां पर आपको ओलंपियाड बेस्ड मैथ्स की तैयारी स्पेशली फॉर RIMC कराई जाती है। तो इसके जो ऑनलाइन कोर्स है वो हमारी ऐप में अवेलेबल है। If you want to get the course then you can avail the course through our app, जिसको आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा प्ले स्टोर से। और आप खुद यहाँ आकर के हमसे पढ़ना चाहते हैं या फिर ऑनलाइन क्लासेस के थ्रू भी पढ़ना चाहते हैं तो आप ज़रूर डिफेंस ऑफिसर्स एकेडमी में इनरोल कर सकते हैं। आपको इन दिए गए नंबर पे संपर्क करना है and the rest will be taken care of. तो उम्मीद करता हूँ इस इन्फॉर्मेशन का आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा और आप ये डिसाइड कर पाएंगे कि आपके लिए कौन सा स्कूल बेहतर है। मिलेंगे फिर और एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए all the best, take care and bye bye.